लच्छमी जी चार बेन बाई धरीद्रता उसको कते जेश्टा देवी फिर लच्छमी फिर दाता फिर भी दाता ऐसे लच्छमी चार बेन बाई लच्छमी का विभा और धरीद्रता का विभा एक साथ हुआ इनका दुसामुनी के साथ उनका विश्णुजी के साथ विभा हु दरिदता देवी को अंदर यग्य हो रहा था, पूजन हो रही थी, उसकी सुगंद, उसको प्राप्त हो गया, प्राप्त होई तो भागी, एक मिनिट ना रुकी, और दोड़ कर गई, और पीपल के व्रक्ष के नीचे बेड़ गई, दरिदता देव, जब पीपल के पेड़ के नीचे दरिदता बेड़ गई, दोसामुनी ने का चलती क्यों नहीं हो अंदर, मैं नहीं जा सकती, फिले यग्य बंद करवा, पूजन बन, दरिदता कहती है, मैं वहा रहती हूँ, जहां पूजन नहीं होती है, मैं वहा रहती हूँ, जहां दिया नहीं जलाया जाता, तो आउंगी नहीं पीपल के पेड़ के नीचे बैठी। दुसाम उनी के मन में आ गया, बताओ मेरी पत्नी मेरे घर में नहीं रहो पीपल के नीचे रहे तो अच्छा लगीगा। दुसाम उनी गए दुर्वासा बाबा के पास पूछने के लिए। इतने में लच्छमी जी नारायन से बोली प्रभू मेरी बेहन से मिले बहुत दिन हो गए। चलो जरा मिलकर आए। बगवान गए तो लच्छमी जी मिठाई का डबा लेगा। ले जेष्टा थी थी तेरे लिए पूछ लाई हूं। जेष्टा ने जो डबा खोना तो मिठाई का थी। क्रोज आगया दरीदरता को। अरी लच्मी तुम मेरी बहन होकर तुझे यह नहीं मालूम कि मुझे क्या प्री है। तुझे मालूम है ना कि मुझे खटा और तीखा पसंद है और तु लेकर मिठा आ रही है। फेक दिया मिठाई का डबा मेरे लिए खटा और तीखा लेकर आना था। लच्मी जी बोली जी जी अब तेरी शाजी हो गई मैं समझी कि तो तो मिठा खाएगी। अब क्या मालूम पर कि अभी खटा और तीखा खाएगी। देख दिए। महाराज ये दोनों बहन का विवहा एक साथ हुआ है। इसलिए आज भी दोनों बहन प्रती दिन घुमने के लिए एक साथ निकलती है। और हमारा शिव महा पुराण का चरित्र, विश्नु पुराण का चरित्र, इसकंद पुराण का चरित्र कथा कहती है। कि दरिद्रता हमारे घर में प्रवेशना करे। इसलिए दरवाजे पर निपू और मिर्ची को तांगा जाता है। जिससे दरीद्रता देवी बहार की बहार खाकर चली जाती है और मिठाई का डबबा अंदर रखा जाता है जिससे लच्छनी अंदर प्रवेश कर जाता है मिठाई घर के अंदर और दरीद्रता के लिए निपुमिर्ची बहा है ये बाद प्रवेशना चाहिए यह अंदर नहीं आना चाहिए, धरिदिता बार रहे हैं, बार, भगवान विश्णु कहते हैं धरिदिता, आज शनीवार का दिन है जिस दिन तुमने हमारा लच्छमी के साथ दर्शन किया है इस पीपल के पेड़ के नीचे, जो शनीवार के दिन पीपल के व्रच्छ के नीचे दिया लगाता है, पूजन करता है, उसको लच्छमी प्राप्त होगे। नरेन, आप भले साथ दिन में निवास करो मना नहीं है, पर एक दिन ये पीपल के व्रच्छ में मेरा वासा होगा, और वो रविवार का दिन होगा, रविवार के दिन जो पीपल के व्रच्छ के नीचे आएगा, खाली हाथ आएगा, उसके घर में ये दरिदता प्रवेश क जाएगी भगवान विश्णु ने कहा मान लो कोई जल लेकर आया फूल लेकर आया कोई समान लेकर आया तो दरीदर्ता कहती अगर कोई वस्तू लेकर आया तो दरीदर्ता उसके द्वार नहीं जाएगी पर कोई खाली हाथ पीपल के ब्रक्रम के नीचः आया तो एहत दर देता जाओ हह अज भी निया में महाराज पीपल का ख़गर दिवालों पर लग गया कही लगवी नहीं उखड़ बार वर उखड़ कहीं फिर लग जाता फिर उखड़ दो तब वो ब्रक्ष फिर बापिस नहीं लगता आज भी नहीं है और अगर आप बेज से रोज उखाड़ों के तो दो चार आट पंदा दिन में बीस दिन में एक महिना चार महिना चे महिना बापिस लगता बापिस वही विराजमान के पर निंबू कटा हुआ अगर रग दिय और मिर्ची रग दिया और उसके बाद उसको उखाड़ा और कहिन ले जाकर लगा दिया अपने फिर फिर वो नहीं है दरी दर्टा दिया विराजमान है भगवान विष्णु लच्छमी से करते हैं लच्छमी यह पीपल का व्रक्ष है जिस व्रक्ष के नीचे है भगवान व्रक्ष का ही एक कपिल उतार पिपलेश्वर उतार भगवान शिव का एक सुरू जो कि स्वयम ददीची रिशी की धर्मपत्नी सुवार्च के गर्व से भगवान का एक आनंदमे ज्ञानमुद्रा का सुरू पुत्पन होगा जिसका नाम पिपलाद होगा वो यही पीपल क व्रक्ष के नीचे निवास करें इसकी जड़ तना पत्ते यह सब पुन्य भागी होगा पुन्य भागी होगा एक सरल विशय में ध्यान देना फिर निवेदन करूं कई माता है करती है गुरू जी हमने सफेद आंकडे की जड़ बांदी और मानलो संतान हुई और कई ऐसी है जिन्होंने बांदी और तो नहीं हुई है तो उसके लिए भी ध्यान रखियेगा अठारा साल हो जाएं सतरा साल हो जाएं दस साल हो जाएं बारा साल हो जाएं और घर में बच्चा नहीं है संतान नहीं है तो प्रयास करना सफेद आंकडे की जड़ को लेना तुमरू का जी एक पीपल का पत्ता मंगवाना शंकर भगवान पर चड़वाना और पीपल के पत्ते को गवमाता के दूद में उसको उकलवाना ठीक है? उकलवाकर थंडा करवाकर पत्ते को बाहर थंडा करने में डाल देना दूद जब थंडा हो जाए हतेली पर उस गिलास को रखना और भगवान शिव का तमुरुका जिका नाम लेकर उसको पीना चालू कर देना लगवग लगवग आठ दिन पंदरा दिन उस दूद का पान करतर फिर विश्राम को दे मारत संतान की प्राप्ति अवश्य हो संतान अवश्य प्राप्ति पीपल के विरक्ष में स्वयम मेरे भगवान शिव आनंद वास निवास करते हैं बहब भोलेना तो सुताह निवास करते हैं केवल एक पीपल के विरक्ष में कितना सुंदर लिखा पदमु पुराण में कि बावन हजार ब्रहमन एक साथ निवास पीपल के व्रक्ष में होता है, एक साथ निवास पीपल के व्रक्ष में होता है, एक साथ निवास पीपल के व्रक्ष में है, और महाराज, बट व्रक्ष में, भगवान ब्रमा का तो निवास है ही, पर बट व्रक्ष में योगनियों का निवास भी है, जैसे नीम के ब्रक्ष में भी योगनियों का निवास होता है, बड़ ब्रक्ष में भी, ये दो पेड़ जो ऐसे होते हैं, नीम का पेड़ और बड़ का पेड़, ये कहीं पर भी लगे हो, इसके पास में से आप जब निकल कर जाएंगे, तो आपको थोड़ा सा मन में हलका सा भैसा जऑशा है झाला है